दोस्तों तुम्हें पता है पिछले वेकेशन में हमारा पूरा परिवार मच्शुटा के मौंतन पर गया था वहाँ हमने बहुत ही टेस्टी खाना खाया हमने खाय धेर सारे स्टीन मश्रूम्स, ग्रिल मश्रूम्स, मश्रूम राइस और मश्रूम सूप वहाँ पर खूफ सारे मर्शूम के डिशिस थे मैं तो सारे खा भी नहीं पाया उन मर्शूम्स को सीधे खेतों से लाया गया था उनका रंग और उनकी खुश्बू तो कमाल की थी तुम लोगों को वहाँ एक बार जरूर जाना चाहिए पर शायद वहाँ पर जाना तुम लोगों के बस की बात नहीं क्योंकि वहाँ जाने में बहुत सारे से लगते हैं इसलिए तुम लोग तो वहाँ पर नहीं जा पाओगे तुम लोग इसी मैदान में खेलते रहना वैसे दोस्तों वहाँ पर जारा सब की किस्मत में नहीं होता मेरा मतलब है जैसे की तुम लोग यह कोई नहीं बात नहीं है पर सीनियों की बड़ी-बड़ी बाते सुनकर बड़ा घुस्सा आता है और मुझे जलन होती है ओ हाँ मैं डोरी मॉन से बात करूँगा और मुझे यकीन है कि डोरी मॉन भी अपनी पॉकेट से मश्रूम नहीं निकाल पाएगा वैसे मैं आज तक उस जगा कभी नहीं गया देखो मजाग मत करो मैं वहाँ गया तो मैं जरूर सबसे बड़ी मच्री पकलूँगा इतने उदास क्यों लग रहे हो नोबिता ये नामुम्किन है क्या नामुम्किन है कुछ भी नहीं चलो ठीक है बड़े अजीब लोग है सब क्या बात है डैड डोरे मॉन अब मैं तुम्हें क्या बताऊँ मेरे ओफिस के एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मैंने इतनी बड़ी मचली पकड़ी है मैंने उससे कहा कि वो ऐसे ही डिंगे मार रहा है उसने मुझे सुबूत के तौर पर उस मचली का फोटो दिखाया उसका कहना है कि वो फिशिंग मुझसे भी अच्छी तरह से कर सकता है उसने मुझे उस मचली से ही भी बड़ी मचली पकड़ कर दिखाने की चिनोती दी है अरे वो ढिंगे मारता रहा और मैं सुनता रहा वैसे अगर मैं चाहूं तो उससे भी बड़ी मचली पकड़ सकता हूँ समझे, पर क्या है मेरे पास वक्त नहीं है अब डॉरेमोन तुम मेरी बात को समझने की कोशिश कर रहे हो ना उसने मुझे इस बात की चिनोती कैसे दी डाट, यह नजदी की एक पिश पॉंड है ओहो तुम मेरी बात को समझते क्यों नहीं नॉबीता बड़ी मचनिया सिर्फ नदी में ही पकड़ी जा सकती है समझे तुम ओ अच्छा, मेरे पास जील और नदी दोनों है डाट क्या, सच्मी जड़ा एक मिनट रुकिए, मैं आपको अब ही दिखाता हूँ मिनियेचर गार्डन सीरीज, मांटेन स्ट्रीम आखिर तुम इस मिनियेचर गार्डन से करने क्या वाले हो अभी बताता हूँ डाट स्विच को ओन करते ही पानी का सर्क्यूलेशन शुरू हो जाता है जिससे एक मांटेन स्ट्रीम तयार हो जाती है अब मैं इस पानी में छिड़ पूंगा कुछ इंस्टेंट हाचिंग मिनियेचर फिशेक्स जो कुछ ही देर में हाच हो जाएंगे ये लो अब वक्त हो गया है अब ये फिशिंग के लिए तयार है ठीक है डाट, अब आप भी तयार हो जाएए अब जादें लीजे डाट पर मुझे फिशिंग के लिए तयार होने की क्या दरूरत है अब आप अपने चूते पहन लीजे आप तयार है स्मॉल लाइट समझ गया तुमने डाट को छोटा कर दिया दा कि वो मिनियेजर माउंडन स्ट्री में फिशिंग करने जा सकी बिल्कुल सही कहा अफो, ये सब क्या है मैं तो भीग गया हूँ मुझे जला आराम से नीजे उतारना था तुमने तो कहा था यहां बहुत सारी मचलिया होंगी पर यहां तो अरे, ओ, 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 फेट सारी मचलिया है वाँ तुमने देखा डाट कितने खुश है जोरी मॉन, तुम किसी सीरीज के बारे में बात कर रहे थे, है ना? सीरीज के बारे में, ओ, हाँ, नोबिता क्यास का मतलब यह है? कि अलग-अलग तरह के पहार होती है? तुमने सही कहा अच्छा, किस तरह की? बताओ ना, जोरी मॉन रॉक्लाइबिंग प्रैक्किस के लिए रॉकी माउंटेन होते हैं स्कीन तो बर्व के स्लोग पर की जाती है और हाइकिंग के लिए बच्चे माउंटेन्स पर जाते हैं सर्वाइवल स्किल्स के लिए भी माउंटेन्स होते हैं और कई तरह के माउंटेन्स होते हैं सुनो डो रीमॉन, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ क्या कोई मश्रूम का माउंटेन भी होता है? होता है सच में, कहो पर है, तुझे पीखना है नोबिता, रूप जौंप मैं उसे भार निकाता हूँ यहां तुमें मश्रूम्स मिलेंगे ये, अब तुम क्या करोगी? अच्छा, सुनो नोबिता, मैं तुमें बताता हूँ पहले मुझे मश्रूम के बीच बिखेडने होंगे, इस तरहां और फिर, हमारी स्पेशल संडे फार्मिंग सेट से हमारे पास कुछ खास चीज है मिनियेचर सान लॉंचर और एक ट्यूब में बादल तुम इनकी साथ क्या करोगी? थोड़ा सा सबर करो ये देखो सब तयार है नूबिता, अब हम लॉंच करने वाले हैं सन अब हम इसे देंगे काफी सारी धूप और बारिश और फिर तुम देखना नूबिता, करीब दस मिन्टों में मश्रूम सुगने शुरू हो जाएंगे जोरी मौन, क्या मैं शिजूक और बागी दोस्तों को बुला लाओं? हाँ, जरूर बुला लाओ, मैं उनने ले आता हूँ हाँ, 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 जरूर बुला लाओंगे यह मश्रूम स्टोड कर खा सकते हैं, मुझे तो यकीन है नहीं हो रहा नूबिता मैं सच के रहा हूँ, आओ, तुम खुद ही देख लो अँआ, ओ, अरे नूबिता, देले चलो, मैं चांद कर रही हूँ देले चलो दोरे बॉन, हमें बताओ, मश्रूम कहां पर हैं, चलो हम शरू हो जाएं हमें इस माउंटेन पर जाना है अब तुम सब पहनलो अपने अपने बैंबू कॉप्टर्स देखो शिजूका, मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला हे नूबिता, देखो, यहाँ पर कितने बड़े मश्रूम है शिजूका, आओ, वहाँ जाकर देखते हैं अच्छो ठीक है, ज़रा में ले रुको तो सही जल्दिया, बढ़िया लगता है हमारे यहाँ सारा समान अच्छी क्वालेटी का होता है यह निंचे आपका समान शुक्रिया आईए मैडम, चार क्रोकेट्स थैंक्यू मैडम, आज मश्रूम्स बहुत सस्ते बिक रहे हैं और बहुत बढ़िया भी है, आप लेना चाहेंगी आथ हाजार रुपए यह तो बहुत वाजिब दाम है मैडम, आप खरीद लो क्यों नहीं, यह है तो बहुत ही सस्ते पर मैंने किसे और दिन खरीदना चाहूंगी चलती हूँ वा, देखो मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला यहाँ पर कितने सारे मश्रूम्स है पर मेरा बासकट तो फॉल हो गया है देखो मैं कितने सारे मश्रूम्स ले आया हूँ मेरे ख्याल से आज के लिए बहुत हो चुका और मश्रूम्स के लिए हम यहाँ फिर दोबारा आ जाएंगे ठीक है मुझे लगता है कि हमें इन मश्रूम्स को ताजा ताजा टेस्ट कर लेना चाहिए एक दिन में तब तक मश्रूम्स खाऊंगी जब तक मैं उनसे उप ना जाऊं पर अगर कीमत यूँ ही बढ़ती रही तो अरे शिजुका और बांकी सब अभी तक गए नहीं अरे ये क्या ये खुश्बू क्या ये मश्रूम्स की खुश्बू है ये खुश्बू तो ऊपर से आ रही है कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही ये कैसे हो सकता है मुझे जल्दी से चल कर डिनर की तैयारी कर लेनी चाहिए मेरी खयाल से अब हम इसे खा सकते हैं मजा गया क्या खुश्बू है रंग भी बढ़िया है बहुत टेस्टी है अरे वाँ मजा आ गया तुम इती जल्दी में मत खाऊनो पिता चोड़ो ना यार खाने में दूँ ये अब तयार नहीं हुआ है जियान अब सब्र करो चलो आप वापस चलते हैं चलो ऐसा करते हैं घर चलतकर मॉम को सप्राइज कर देते हैं चलो ठीक है इन्हें घर ले जाने में कितना मज़ा आएगा इतने सारे मश्रूम्स देखकर मेरी मॉम तो चौकर बेहोश हो जाएंगी बिग लाइट की मदद से हम फिर से अपनी ओरिजिनल साइज के हो जाएंगे अच्छा आंटी अब हम लोग घर जा रहे हैं अच्छा हम जा रहे हैं दोबारा आना तुम दोनों का शुक्रिया फिर मिलेंगे जब मन करें आज आना डोडी मोन क्या डाट में कोई मश्ली पकड़ी होगी आओ देखते हैं हे सुनियो हाँ हाई जियान हाई शिजुका तुम दोनों इस वक कहा पर जा रहे हो जरा इन्हें तो देखो अच्छा तो ये मामूली मश्रूम्स हैं हे बेवकूफ क्या ये तुम्हें मामूली क्वालिटी के लगते हैं हाँ मतलब ये अठी क्वालिटी के हैं हाँ बिल्कुल हम इन मश्रूम्स को मच उटाके माउंटेन से लाए हैं क्यों शिजुका ठीक अहाना हाँ जियान तुम बिल्कुल ठीक है रहे हो फिर मिलते हैं सुनियो अच्छा तो हम चलते हैं चाहो तो एक लेलो सुनियो लकीन नहीं होता मैं बहुत सालों से फिशिंग कर रहा हूँ पर इतनी सारी मच्छिया मैंने पहले कभी नहीं पकड़ी ये तो बहुत अच्छी बात है ये तो सब डोरेमोन का कमाल है अब मैं अपने दोस्तों के सामने सर उठा कर जा पाऊंगा हाँ डैज आउ मॉम के लिए भी ले चलते हैं हाँ अच्छा एडिया है हमारे लिए भी अरे सुनती हो कहिए मॉम डिनर का वक्त हो गया है अरे पर आप सब इस तरह से मुस्कुरा क्यो रहे है ये देखो ये सब क्या है मुझे तंग मत करो मैं बहुत बिजी हूँ ये ये तो ये मश्रूम और मचलिया अरे ये कैसे हो सकता है मॉम मुझे चाहिए मश्रूम राइस और मश्रूम सूप ठीक है और मुझे पसंद है स्टीम मश्रूम ग्रिल्ड मश्रूम और ग्रिल्ड फिश ठीक है न नहीं ये नहीं हो सकता ये तो बिल्कुल एक सपना सा लगता है लेकिन ये सपना नहीं है मुझे तो यकीन ही नहीं होता ये बिल्कुल नहीं हो सकता अरे मैंने खुद इन मचलियों को पकड़ा है नहीं नहीं आप इतनी सारी मचलिया पकड़ ही नहीं सकते तुम विश्वास तो करो इसमें उनका कोई दोश नहीं है हाँ बेकुल